नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। हमेशा की तरह इस वीडियो में हम देखेंगे nifty और bank nifty के एनालिसिस की कल के ट्रेडिंग सेशन में किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं, क्या ट्रेडिंग प्लान हमारा कल के लिए रहने वाला है। साथ ही हम देखेंगे बेस्ट स्टॉक्स जिसे आप कल के ट्रेडिंग सेशन में ट्रेड करके प्रॉफिट जनरेट कर सकते हो। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल पर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा ताकि आने वाला लेटेस्ट वीडियो आप सबसे पहले देख सको। साथ ही हमारा telegram channel आप लोग ज्वाइन करना चाहते हैं तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, डायरेक्टली जाके ज्वाइन कर सकते हैं। लाइव मार्केट में कोई भी ट्रेडिंग सेटअप रहता है वो हम आपके साथ में telegram channel पे शेयर करते रहते हैं। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले bank nifty इंडेक्स को और उसके बाद में हम देखेंगे nifty फिफ्टी और बेस्ट स्टॉक्स जिसे आप कल के ट्रेडिंग सेशन में ट्रेड कर सकते हैं। bank nifty का वन आवर का टाइम फ्रेम मैंने ओपन कर रखा है। एक चीज़ आपको मैं यहाँ पे दिखा दूँ दोस्तों कि जो एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन था, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे रेजिस्टेंस जोन था, ये हमारे लिए आज के दिन ब्रेकआउट हो चुका है और अच्छी खासी वॉल्यूम के साथ में ब्रेकआउट हो चुका है। जो मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में भी बताया था कि ये जो जोन है ये अच्छी खासी वॉल्यूम के साथ में ब्रेकआउट होता है, तो आप लोग ऊपर की साइड में अच्छी खासी क्वांटिटी के साथ में ट्रेड कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों प्रीवियस दिनों में भी आपको देखने को मिलेगा ये जोन है वो अच्छा खासा सपोर्ट जोन था जो आपको पिछले टाइम में आपको देखने को मिला। इसके बाद में ये जोन हमारे लिए एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस जोन बन गया था जिसमें मार्केट ने एक से दो दिन यहाँ पे साइडवेज मोमेंटम किया और उसके बाद में आज के दिन इसने ब्रेकआउट किया है। कल के लिए हमारा व्यू किस तरीके का रहने वाला है दोस्तों, सबसे पहले तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट जोन रहेगा दोस्तों 43,600 का जोन रहेगा, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये एक ऊपर की साइड में रेजिस्टेंस जोन है जहाँ पे मार्केट ने यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया है। यहाँ पे आज के दिन जो क्लोजिंग आई है वो यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया है, उसके बाद में यहाँ पे और यहाँ पे, यानी तीन बार इसने भी यहाँ पे रेजिस्टेंस ले लिया है। चलिए अब हम देखते हैं 15 मिनट के टाइम फ्रेम में कि किस तरीके का हमारे को व्यू है वो देखने को मिल जाता है। सिंपली दोस्तों आपको ऊपर की साइड में मैंने आपको जोन बता दिया है 43,600 का जोन, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं 43,600 का जोन, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का काम करने वाला है। यदि मार्केट कल के दिन फ्लैट ओपन होता है, यहाँ पे फ्लैट ओपन होता है और उसके बाद में अपसाइड के लिए जाता है यहाँ पे ऊपर के लिए, तो आपको सबसे पहले तो 43,600 का जो लेवल है इसके नीचे में मार्केट थोड़ा बहुत यहाँ पे टाइम बिताना चाहिए और उसके बाद में यहाँ पे ऊपर की साइड में ब्रेक करना चाहिए। यदि मार्केट यहाँ पे फ्लो में ऊपर जा रहा है तो आप लोग इसको अवॉइड कीजिएगा, हो सकता है कि हम लोग यहाँ पे ट्रैप हो जाए और आपको यहाँ पे ज़्यादा नुकसान है वो हो सकता है। यदि मार्केट यहाँ पे टाइम बिताएगा उसके बाद में ब्रेक करता है तो आप लोग अच्छी खासी क्वांटिटी के साथ में ट्रेड कर सकते हैं और आपका रिस्क यहाँ पे कम रहने वाला है। क्योंकि दोस्तों जो भी यहाँ पे देखिए ओपन होने के बाद में जो भी इस तरीके की रेंज बनेगी छोटी सी, तो हम यहाँ पे ऊपर की साइड में ब्रेक करेगी तो आप लोग ऊपर की साइड में ट्रेड कर सकते हैं, नीचे की साइड में ब्रेक करती है तो नीचे की साइड में ट्रेड कर सकते हैं। और जिस साइड भी आप लोग ट्रेड करते हैं, जैसे कि ऊपर की साइड में ब्रेकआउट है तो नीचे आप लोग स्टॉप लॉस एंटर करके और आप यहाँ पे छोटा सा स्टॉप लॉस एंटर करके और अप साइड की तरफ में ट्रेड है वो कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों यदि मार्केट किसी भी रीजन से गैप अप ओपन होता है तो आपके लिए इंपॉर्टेंट जोन रहेगा 43,900 का जोन है वो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि आपको एक चीज़ देखने को मिलेगी कि 43,900 का जो जोन है यहाँ पे यहाँ पे मार्केट कुछ देर के लिए देखिए साइडवेज रहा और उसके बाद में आपको अच्छी खासी सेलिंग देखने को मिली। तो ये एक हमारे लिए एक अच्छा खासा सप्लाई जोन होने वाला है दोस्तों। मार्केट में यहाँ से फिर से आपको सप्लाई देखने को मिल सकती है। 43,900 का लेवल आप लोग यहाँ पे ध्यान रख सकते हैं। और यदि ये हमारा 43,600 का लेवल कल के दिन ब्रेक करता है यहाँ पे, तो हमारा टारगेट दोस्तों सबसे पहले यही रहेगा 43,900 जहाँ से सेलिंग हुई है। और यदि मार्केट फ्लो में ऊपर निकलता है तो आप लोग यहाँ पे 100-200 पॉइंट ज़्यादा भी कैप्चर कर सकते हैं। मार्केट फंसता है तो आप लोग पहले भी यहाँ पे एग्जिट कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों मार्केट गैप डाउन ओपन होता है तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट जोन रहेगा 43,000, जो हमारे लिए मेजर रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस था इतने दिन, और उससे पहले हमारे लिए यहाँ पे प्रीवियस दिनों में सपोर्ट था। तो ये जोन भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है। यहाँ पे भी मार्केट इस तरीके से लेवल रिटेस्ट कर सकता है और अपसाइड की तरफ में जा सकता है। तो 43,000 आपके लिए कल के लिए रहने वाला है इंपॉर्टेंट जोन। यहाँ पे ओपन होता है, पॉजिटिव सिग्नल मिलता है तो आप लोग ऊपर की साइड में बाइंग साइड के लिए जा सकते हैं। और इसके नीचे में मार्केट सस्टेन करता है, 43,000 के नीचे में मार्केट यहाँ पे सस्टेन करता है। 15 मिनट की कैंडल क्लोज होती है, हाई ब्रेक करता है नीचे की साइड में, तो आप लोग नीचे की साइड में ट्रेड कर सकते हैं। आप लोग यहाँ पे 42,600 का टारगेट यहाँ पे आप लोग रख सकते हैं, या फिर 42,400 ये लेवल भी आपको देखने को मिल सकता है। तो सिंपल रहेगा दोस्तों कल के लिए। हो सकता है कि आपको गैप, गैप अप ओपनिंग देखने को मिल सकती है 43,900 पे, और आप लोगों को यहाँ से सेलिंग भी देखने को मिल सकती है। सबसे पहला टारगेट आपके लिए 43,600 का रहेगा और उसके बाद में आज की जो क्लोजिंग है ये टारगेट भी आपके लिए इम्पोर्टेंट रहने वाला है। यदि मार्केट गैप अप ओपन होता है, जैसे कि यहाँ पे मार्केट ओपन हुआ और नीचे आता है तो यहाँ से सपोर्ट लेगा 43,600 का। यहाँ पे मार्केट कुछ देर के लिए साइडवेज होता है, फिर ब्रेक करता है, तो आप लोग फिर से नीचे की साइड में ट्रेड कर सकते हैं। तो ये है दोस्तों बैंक nifty के लिए कल का हमारा ट्रेडिंग प्लान। चलिए हम देख लेते हैं nifty 50 इंडेक्स को कि उसमें हमारा ट्रेडिंग प्लान किस तरीके का रहने वाला है। nifty 50 इंडेक्स का चार्ट भी हमने ओपन कर लिया है। सेम आपको बैंक nifty की तरह देखने को मिलेगा। ये जो जोन है दोस्तों, ये एक ये जो जोन है दोस्तों, ये एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस था, इसका ब्रेकआउट आज के दिन हो चुका है और उसके बाद में ऊपर की साइड में यहाँ पे आपको क्लोजिंग भी देखने को मिल चुकी है। यदि कल के दिन मार्केट फ्लैट ओपन होता है, यहाँ पे इस जोन में फ्लैट ओपन होता है, तो सबसे पहले कोई भी आपको पॉजिटिव सिग्नल मिलता है तो आप लोगों के लिए सबसे पहला टारगेट रहेगा दोस्तों 18,300 का टारगेट हमारे लिए कल के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। क्योंकि दोस्तों ये जो देख रहे हैं आप लोग 18,300 पे आपको एक सेलिंग देखने को मिली है अच्छी खासी, तो ये हमारे लिए एक रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा। यदि मार्केट गैप अप ओपन होता है 18,300 के आसपास में ओपन होता है, तो यहाँ से आपको फिर से सेलिंग देखने को मिल सकती है। ऑलरेडी एक सप्लाई जोन है जहाँ पे देखिए फर्स्ट टाइम सप्लाई हो चुकी है और सेकंड टाइम भी आपको देखने को मिल सकती है। तो गैप अप ओपन होता है तो आप लोग रेडी रहिएगा सेलिंग के लिए और आपका फर्स्ट टारगेट रहेगा आज की जो क्लोजिंग है दोस्तों 18,210, ये आपका टारगेट है वो रहने वाला है। क्योंकि दोस्तों जो भी सप्लाई और डिमांड जोन रहता है, जैसे कि यहाँ पे जो कैंडल अच्छी खासी बाइंग में रहती है या फिर सेलिंग में रहती है, वहाँ से फिर से सेलिंग का प्रेशर आने का चांसेस है वो ज़्यादा रहता है। जैसे कि ये जो रेड वाली कैंडल है, ये रेड वाली कैंडल यहाँ पे क्यों बनी है दोस्तों, क्योंकि उससे पहले मार्केट में अच्छी खासी सप्लाई हुई है, सेलिंग हुई है, इसकी वजह से मार्केट यहाँ पे ओपन हुआ, फिर से अच्छी खासी आपको सेलिंग देखने को मिली। जैसे कि मैं आपको इसका प्रीवियस थोड़ा सा एग्जाम्पल दिखाता हूँ ताकि आपको यहाँ पे थोड़ी बहुत चीज़ें हैं वो सीखने को मिले। जैसे कि दोस्तों मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, ये 28 नवंबर का शायद डेटा है, 28 नवंबर का है, जिसमें आप यहाँ पे ये कैंडल देख सकते हैं, एक अच्छी खासी ग्रीन कैंडल है, ग्रीन कैंडल है। यहाँ पे देखिए दोस्तों ये एक डिमांड जोन है जहाँ पे मार्केट कुछ देर के लिए यहाँ पे साइडवेज रहा और उसके बाद में एक ग्रीन कैंडल में अच्छी खासी डिमांड हुई मार्केट में। तो मार्केट जब भी इस डिमांड जोन के आसपास में आता है तो आपको एक अच्छी खासी बाइंग देखने को मिली। इसके अलावा दोस्तों अब आप देख सकते हैं यहाँ पे जो बाइंग हुई है ये हुई है दोस्तों 18,350 के समथिंग में आपको एक बाइंग देखने को मिली है। तो आप लोग यहाँ पे नोट कर लीजिएगा, इसके सामने आपको एक फिर ना कैंडल है वो देखने को मिल जाएगी। जैसे कि मैं यहाँ पे आगे स्लाइड करते हैं, स्लाइड करेंगे तो आपको एक चीज़ देखने को मिलेगी, मार्केट यहाँ पे भी gap up gap down opening हुआ और उसके बाद में इस कैंडल में आप यहाँ पे देख सकते हैं ग्रीन वाली कैंडल, इसमें आप यहाँ पे देख सकते हैं गैप डाउन ओपन हुआ और यहाँ से मार्केट ने कितना बुल बुल रन किया ऊपर की साइड में। तो यदि आप लोग अपनी एनालिसिस को ठीक तरीके से करते हैं तो मार्केट में आपको सुबह के टाइम में भी अच्छा खासा प्रॉफिट है वो मार्केट ओपन होने के बाद में 10-15 मिनट में आपको अच्छा खासा प्रॉफिट मिल सकता है, जो ऑप्शन बायर के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इस तरीके के आप लोग कैंडल्स को फाइंड आउट कर सकते हैं, जो मैंने आपको दिखा दिया है कि मार्केट में यहाँ पे अच्छी खासी बाइंग हुई है। तो मार्केट जब भी इस जोन में ओपन होगा, यहाँ पे ओपन हुआ, अच्छी खासी बाइंग देखने को मिली, इसमें आपका रिस्क कम रहेगा, लेकिन दोस्तों आपका पैसा बनेगा वो बहुत ही तेज़ी से बनेगा और बहुत ही ज़्यादा बनेगा। ऐसे जोन को आप लोग यहाँ पे फाइंड आउट कर सकते हैं। तो सिंपल दोस्तों ये जोन इस तरीके का ही है कि यहाँ पे आपको लंबी सी रेड कैंडल दिख रही है, इस जोन में मार्केट ओपन होता है तो आपको हो सकता है कि नीचे की साइड में आपको अच्छा खासा बियरिश मोमेंटम देखने को मिल सकता है। इसके अलावा दोस्तों हमारे लिए इंपॉर्टेंट जोन मैंने आपको बता दिए हैं, ऊपर की साइड में ये सेलिंग के रहेगा, इसको भी ब्रेक करता है इस तरीके से साइडवेज होने के बाद में, तो आपका रहेगा दोस्तों 18,400 का लेवल ऊपर की साइड में रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा। ज़्यादा बड़ा गैप अप या फिर गैप डाउन ओपन होता है तो उसके बाद में हम लोग लाइव मार्केट में जो भी प्राइस एक्शन बनेगा उसके हिसाब से ट्रेड करने वाले हैं, जो हम telegram channel पे अपडेट कर देंगे। telegram channel को आप लोग ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। नीचे की साइड में दोस्तों सपोर्ट के लिए काम करेगा। सबसे पहले तो मार्केट फ्लैट ओपन होने के बाद में यदि मार्केट यहाँ पे फ्लैट ओपन होता है और उसके बाद में इस जोन को यहाँ पे नीचे की साइड में सस्टेन करता है, जो हमारा रेजिस्टेंस था इतने दिन, इसके नीचे में मार्केट 15 मिनट की कैंडल को क्लोजिंग देता है, लो ब्रेक करता है, तो आप लोग नीचे की साइड में भी जा सकते हैं और आपका टारगेट सबसे पहला टारगेट रहेगा 18,100 का, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे भी आपको मार्केट ने थोड़ा सा ऐसे पुल बैक दिया था, यहाँ पे आपका टारगेट रहने वाला है। उसके बाद में भी यहाँ पे भी थोड़ा साइडवेज रहने के बाद में नीचे ब्रेक करता है तो आप लोग यहाँ पे 17,962 का टारगेट भी आप लोग नीचे की साइड में लेके चल सकते हैं। तो ये है दोस्तों nifty और बैंक nifty की सिंपल सी एनालिसिस। चलिए देख लेते हैं बेस्ट स्टॉक्स जिसमें हम लोग कल के ट्रेडिंग सेशन में ट्रेड करने वाले हैं। सबसे पहला इंट्राडे स्टॉक हमारा रहेगा दोस्तों अडानी पोर्ट्स का। अडानी पोर्ट में आप यहाँ पे देख सकते हैं अच्छा खासा आपको व्यू देखने को मिलेगा। ऊपर की साइड में देखिए मल्टीपल टाइम आपको रेजिस्टेंस जोन दिए गए, यहाँ पे रेजिस्टेंस है और यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया है, तो तीन बार रेजिस्टेंस ये एक्ट कर चुका है। और ऊपर की साइड में दोस्तों यहाँ पे एक देखिए ये रेजिस्टेंस भी है, तो यहाँ पे आप लोग प्रॉफिट बुकिंग के समय ये चीज़ें आप लोगों को ध्यान में रखना है। तो आप लोग यहाँ पे एट टू थ्री की प्राइस में आप लोग बाई कर सकते हैं और आप लोग सात से आठ रुपये का टारगेट आप लोग ईजिली इसमें कैप्चर कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा मार्केट की जो इसकी ओपनिंग है वो यहाँ पे इस जोन के नीचे होनी चाहिए और उसके बाद में ब्रेकआउट आना चाहिए, तभी आपको इस चीज़ों को देखना है। इसके अलावा दोस्तों हमारा सेकंड इंट्राडे स्टॉक रहेगा बजाज फिनसर्व का। बजाज फिनसर्व में भी आपको एक अच्छा खासा पैटर्न देखने को मिल रहा है। मल्टीपल टाइम आपको यहाँ पे देखिए ऊपर की साइड में रेजिस्टेंस है और यहाँ पे ये रेजिस्टेंस आपको कंटिन्यू देखने को मिल रहा है। इसी जोन में मार्केट ने यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया है। उसके बाद में दोस्तों आपको नीचे की साइड में मैंने आपको एक चीज़ दिखाई है कि यहाँ पे ग्रीन वाली कैंडल बनी है जो अच्छी खासी वॉल्यूम के साथ बनी है। तो इसकी वजह से दोस्तों कि ये जो कैंडल बनी है कल के दिन मार्केट यदि इसके ऊपर में यहाँ पे ओपन होता है तो आप लोग डायरेक्टली बाई कर सकते हैं और आपका जो टारगेट रहेगा दोस्तों वो आप लोग यहाँ पे बड़ा टारगेट 1550 का टारगेट आप लोग यहाँ पे लेके चल सकते हो। 1550 नहीं तो आप लोग 1545 का टारगेट भी आप लोग यहाँ पे लेके चल सकते हो। और आपको बाई करना है दोस्तों 1522 या फिर तेईस रुपये की प्राइस में आप लोग बाई कर सकते हैं। बड़ा टारगेट आपको इसमें बजाज फिनसर्व में देखने को मिल सकता है। नीचे की साइड में आपको मल्टीपल टाइम सपोर्ट जोन दिया गया है, यदि इसको ब्रेक करता है तो आप लोग नीचे की साइड में सेलिंग के लिए भी जा सकते हैं। तो बजाज फिनसर्व को आप लोग कल के लिए ट्रैक कीजिएगा, बहुत ही अच्छा इंट्राडे स्टॉक है दोस्तों, क्योंकि वॉल्यूम अच्छी है और इसके साथ में आज के दिन की जो लास्ट कैंडल है वो अच्छी खासी क्लोजिंग के साथ में लंबी सी कैंडल बनी है, तो इसको आप लोग ट्रैक कीजिएगा। थर्ड इंट्राडे स्टॉक हमारा रहेगा दोस्तों H D F C bank limited का। H D F C bank limited में आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको एक ट्रायंगल टाइप का फॉर्मेशन देखने को मिलेगा और इसमें आपको मल्टीपल टाइम ऊपर की साइड में रेजिस्टेंस जोन दिया गया है। यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया, यहाँ पे लिया और यहाँ पे लिया और इसका ब्रेकआउट देखिए यहाँ पे हो चुका है, ब्रेकआउट हो चुका है। और उसके बाद में दोस्तों कल के दिन इसकी ओपनिंग होती है, यहाँ पे फ्लैट ओपन होती है। जैसे लेवल रीटेस्ट करता है तो आप लोग छोटा सा स्टॉप लॉस एंटर करके और आप लोग इस ट्रेड में एंटर कर सकते हैं। पंद्रह से बीस रुपये का टारगेट आपको देखने को मिल सकता है या फिर आपको दस से पंद्रह रुपये का टारगेट आपको ईजिली देखने को मिल सकता है। यानी आप लोग वन रेशियो थ्री का आप लोग यहाँ पे टारगेट प्लान है वो कर सकते हैं H D F C bank limited में। फोर्थ हमारा इंट्राडे स्टॉक रहेगा दोस्तों रिलायंस इंडस्ट्री का।
इसमें भी आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों मल्टीपल टाइम आपको यहाँ पे रेजिस्टेंस जोन देखने को मिल रहा है, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी बार टेस्ट हो चुका है। यहाँ पे मार्केट यानी तीन से चार बार मार्केट आपको यहाँ पे आता हुआ देखने को मिलेगा। इसके बाद में दोस्तों यहाँ से जैसे ही ब्रेकआउट होता है ऊपर की साइड में तो आप लोग इसे पच्चीस पचास पे बाई कर सकते हैं और आपका जो टारगेट रहने वाला है दोस्तों यहाँ से जो है यहाँ पे एक सप्लाई जोन है, यहाँ तक आपका टारगेट है वो रहने वाला है। यहाँ तक आप लोग यहाँ पे टारगेट लेके चल सकते हैं। पच्चीस सौ पैंसठ या फिर सत्तर का टारगेट भी आपको कल के दिन देखने को मिल सकता है रिलायंस इंडस्ट्री में। यदि यहाँ से ब्रेकआउट होता है और मार्केट यहाँ से नीचे नहीं गिरता है, सस्टेन करता है, तो उसके बाद में आप लोग वेट कीजिएगा। यदि ब्रेकआउट करता है ऊपर की साइड में तो आप लोग नेक्स्ट टारगेट पच्चीस सौ अस्सी भी ले सकते हैं। नीचे की साइड में ब्रेक करता है तो आप लोग इसको एग्जिट कर सकते हैं। सो ये है दोस्तों best stocks and Nifty and bank Nifty की एनालिसिस। यदि आपको हमारी एनालिसिस पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए सीखते रहो, कमाते रहो और हमेशा की तरह खुश रहो।